वेलकम भाई, मैं आपका बड़े बेसब्री के साथ इंतज़ार कर रही थी। अंकुर के डिम्पल के घर में दाखिल होते ही घर के हाल में बैठी डिम्पल ने उसका काफ़ी आत्मीयता के साथ स्वागत किया। मेरा वेलकम करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद बहन। सिर्फ शब्दों से नहीं बल्कि तहे दिल से अंकुर ने डिम्पल के आत्मीय व्यवहार के लिए उसे धन्यवाद दिया। आइए बैठिए। डिम्पल के आग्रह पर वो बिना झिझके उसके सामने बैठ गया। कहिए, मुझे किस लिए याद किया? काफ़ी देर तक डिम्पल उससे कुछ कहने की जगह शब्दों के चयन में ही उलझी रही, तो अपनी जिज्ञासा शांत करने के लिए अंकुर को ये सवाल करना पड़ा। मैं वही कहने की कोशिश कर रही हूँ, पर समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे कहूँ। एक्चुअली मैंने आपको कुछ कहने के लिए नहीं, आपसे कुछ जानने के लिए बुलाया है। पर मैंने जो जानने के लिए मैंने आपको यहाँ बुलाया है, वो बात पूछने में मुझे हिचकिचाहट इसलिए हो रही है क्योंकि इससे पहले हम दोनों की सिर्फ एक औपचारिक मुलाकात हुई है और आपको जो जानना है ये बात अपने दिमाग से निकाल कर बिना झिझके पूछ लीजिए कि मैं आपके किसी भी क्वेश्चन को अदरवाइज़ लूँगा। आपने हमारी पहली ही मुलाकात में मुझे भाई कहकर ऐसी रिस्पेक्ट दी और आज भी दे रही हैं, जैसे मैं आपको बरसों पुराना मुँह बोला भाई हूँ, और इस वजह से मुझे भी आपको अपनी मुँह बोली बहन मानने के लिए मजबूर होना पड़ा। इसलिए आपको मुझसे कुछ भी कहने सुनने का फुल वैलिड राइट मिल गया है। थैंक्स भाई, आपकी ये बातें सुनकर मुझे अब वाकई लगने लगा है कि आप मेरे बरसों पुराने मुँह बोले भाई हैं। अब मैं टेंशन फ्री होकर वो बात आपसे पूछ सकती हूँ जिसे पूछने के लिए मैंने आपको बुलाया है। एक्चुअली जब से मुझे अमन ने बताया कि आप लगभग हमारी कंपनी जितनी बड़ी कंपनी के एक्स एमडी हैं और अब आप हमारी कंपनी के असिस्टेंट मार्केटिंग मैनेजर से बड़ी पोस्ट लेने के इच्छुक नहीं हैं, तभी से मेरे मन में ये क्वेश्चन उठ रहा है कि आपके साथ ऐसा क्या हुआ है जिसकी वजह से आपको अपनी पुरानी कंपनी की एमडी की पोस्ट छोड़नी पड़ी और हमारी कंपनी में आप अपने टैलेंट के अकॉर्डिंग कोई बड़ी पोस्ट लेने के इच्छुक नहीं हैं। मैंने पहले अमन के थ्रू आपसे इस क्वेश्चन का आंसर जानने की कोशिश की, लेकिन अमन को दूसरों की पर्सनल लाइफ के बारे में जानने का इंटरफेयर करने में ज़रा सा भी इंटरेस्ट नहीं है और वो अपने नेचर के अकॉर्डिंग बात करने के लिए टाइम नहीं मिला कहकर मेरी बात आज तक टालता रहा। इसलिए मुझे खुद ही आपसे इस बारे में बात करने के लिए मजबूर होना पड़ा। भाई, क्या अब मैं ये मान सकती हूँ कि आज आप मुझे अपनी लाइफ की स्टोरी का वो पार्ट सुनाकर मेरी वो जिज्ञासा शांत कर देंगे जो पिछले कई दिनों में मेरे दिमाग पर हथौड़ी की तरह चोट कर रही है। भाई प्लीज़ ना मत कहिएगा। बहन, मुझे अपनी लाइफ की स्टोरी का आपके क्वेश्चन से जुड़ा पार्ट ही नहीं है, बल्कि पूरी स्टोरी सुनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मेरी लाइफ में जितने भी अनएक्सपेक्टेड इंसिडेंट्स हुए उनमें मेरी कोई गलती नहीं है। बट मैं आपको ये ये एडवाइस देना चाहूँगा कि आप भी अमन सर की तरह दूसरों की पर्सनल लाइफ में इंटरेस्ट लेने की आदत को अपनाकर अपने क्वेश्चन को भूल जाइए, क्योंकि आपके क्वेश्चन से जुड़ा मेरी लाइफ का वो पार्ट जानकर आपको मानसिक पीड़ा के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। सिर्फ मेरी ही नहीं, ऐसी किसी भी शख्स की लाइफ की स्टोरी जानने में दिलचस्पी लेना छोड़ दीजिए जो अपनी लाइफ की स्टोरी खुद सुनाने की कोशिश नहीं करता है, क्योंकि ऐसी सारी स्टोरीज सुनने और सुनाने वालों को दर्द के अलावा कुछ और दे ही नहीं सकती। भाई, अपना नॉलेज करेक्ट करने के लिए पहली बात तो ये जान लीजिए कि आज तक मेरे मन में आपके अलावा किसी की लाइफ की स्टोरी जानने में दिलचस्पी पैदा नहीं हुई। और दूसरी बात ये जान लीजिए कि मैं आपकी लाइफ की स्टोरी सुने बिना आपका पीछा नहीं छोड़ने वाली हूँ, इसलिए आपके सामने मुझसे पीछा छुड़ाने सिर्फ एक यही ऑप्शन है कि समझ गया, यानी आप मुझे अपनी, हाँ, मगर ऐसी जगह पर जहाँ ये स्टोरी आपके अलावा कोई और ना सुन सके। आप अभी यहाँ भी मुझे अपनी लाइफ की स्टोरी सुना सकते हैं, क्योंकि इस घर में मेरे और अमन के अलावा मेरे नाना जी और एक नौकर दीनदयाल ही रहता है। अमन शाम के सात बजे से पहले ऑफिस से वापस नहीं लौटता है और नाना जी दीनदयाल के साथ दूसरे शहर में रहने वाले एक रिलेटिव से मिलने उनके घर गए हैं, जहां से उनके आज वापस लौटने के चांसेस काफ़ी कम हैं और लौटेंगे भी शाम के पाँच छः बजे से पहले नहीं लौटेंगे, यानी अभी एक डेढ़ घंटे तक किसी के वापस आने के चांसेस नहीं हैं। यू आर एब्सोल्युटली राइट भाई, ओके, इतना काफ़ी समय है। आपके क्वेश्चन जुड़ा मेरी लाइफ की स्टोरी का वो पार्ट सुनाने के लिए। भाई एक काम कीजिए ना, मुझे शॉर्ट में अपनी लाइफ की सारी स्टोरी ही सुना दीजिए और उसके बाद मुझसे भी शॉर्ट में मेरी लाइफ की स्टोरी सुन लीजिए, ताकि हम आज के बाद कभी एक दूसरे से मिलें तो एक दूसरे के लिए किसी भी एंगल से अजनबी ना रहें। एक्चुअली मैं आपको अपना मुंह बोला भाई बनाने का पूरी तरह से मन बना चुकी हूँ और इसकी वजह यह है कि मेरा कोई भाई नहीं है और आपसे पहले कोई ऐसा पर्सन मुझे नहीं मिला जिससे मिलकर मेरा उसे भाई बनाने का मन हुआ हो। आपको तो इससे कोई दिक्कत नहीं है ना? नहीं, मगर मुझे लगता है कि आपका मेरे बारे में ज़्यादा कुछ जाने बिना मुझे भाई बनाने जैसा बड़ा डिसीज़न लेना सही नहीं है, इसलिए आपको बिना मांगे यह एडवाइस देना चाहता हूँ कि भाई, मैं इस मैटर पर आपकी ना कोई एडवाइस लेना चाहती हूँ और ना उस पर अमल कर सकती हूँ, क्योंकि मैं आपसे हुई अब तक की बातों से हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंट हो गई हूँ कि आप मेरे भाई बनने के लिए राइट कैंडिडेट हैं। इसलिए आप इस मैटर पर मुझे कोई एडवाइस देने की बात अपने दिमाग से निकाल दीजिए और सीधे उस मैटर पर आ जाइए जिसमें मुझे इंटरेस्ट है। ओके, मैं पहले आपको आ, आपके क्वेश्चन जुड़े मेरी लाइफ की स्टोरी का वो पार्ट सुना देता हूँ, फिर अपनी पूरी लाइफ से जुड़ी वे सभी खास खास बातें भी बता दूँगा जिनसे मेरी लाइफ की ट्रेजडी को समझने में हेल्प मिल सकती है। कहकर अंकुर ने पहले उसे एक ही प्रयास में उसके अपने पुराने शहर को छोड़कर इस अजनबी शहर में आने की वजह संक्षेप में सुना दी और फिर एक गहरी सांस लेकर अपनी ज़िंदगी की इस चैप्टर के पहले वाली कहानी शुरू की। मेरी ज़िंदगी की कहानी ऐसी है कि मैं ना खुद को खुशनसीब समझ सकता हूँ और ना ही बदनसीब, क्योंकि मेरे सामने आज तक जितनी भी परेशानियाँ मुँह उठाकर खड़ी हुई उन्हें दूर करने के उपाय भी खुद ब खुद मेरे सामने आकर हाजिर हो गए। पर जैसे ही मुझे लगा कि मेरी ज़िंदगी की सारी तमन्नाएँ पूरी हो गई हैं, वैसे ही पता चला कि मैं जिस गुलदस्ते के मिलने पर मैं खुद को दुनिया का सबसे भाग्यशाली इंसान समझ बैठा था, उसके सारे फूल नकली हैं। मेरे भाग ने मेरी ज़िंदगी को बिना पतवार की नाव बनाने का फैसला तो उसी समय कर लिया था जब उसने मुझे अपने पिता से बगावत करके एक साधारण परिवार के लड़के से शादी करने वाली अमीर घर की लड़की की कोख में भेजा था। पर मेरे मामा जी ने फरिश्ते की तरह मेरे और मेरी बदकिस्मती के बीच खड़े होकर तकदीर के इस मजाक को बेअसर कर दिया। एक्चुअली हुआ ये था कि मेरे जन्म के करीब तीन साल बाद ही मेरी माँ ने तंगहाली की ज़िंदगी से परेशान होकर मेरी परवरिश की जिम्मेदारी मेरे पिता को सौंप दी और उनसे डिवोर्स लेकर अपने पिता के पास वापस लौट गई, जिसके बाद मेरे पिता ने मेरी माँ के उनका साथ छोड़ देने के गम में शराब पीना शुरू कर दिया और थोड़े दिनों में अपनी दोनों किडनियाँ और लीवर ख़राब करके दुनिया से चल बसे। इसके बाद मेरी माँ मुझे अपनाना चाहती थी, लेकिन उनके पिता ने उन्हें मेरी ओर हाथ बढ़ाने से रोक दिया, जिसके बाद मेरे पिता के रिश्तेदारों ने मुझे बारी बारी से कुछ दिनों तक साथ रखने के बाद अनाथालय भेजने की तैयारी कर ली थी। पर उनके ऐसा करने से पहले ही मेरे मामा जी ने मेरी परवरिश की जिम्मेदारी अपने कंधों पर ले ली और इस जिम्मेदारी को मेरे अपने पैरों पर खड़े होने तक निभाते रहे। इस तरह उनके दरिया दिली दिखाने से मेरी ज़िंदगी में खड़ी हुई एक बहुत बड़ी परेशानी दूर हो गई, लेकिन उनकी इस दरिया दिली की मुझे भरपूर कीमत भी चुकानी पड़ी।
मामा जी ने उनके एहसान के एवज़ में मुझे उनके बिगड़े बेटे को गलत राह पर जाने से रोकने की एक मुश्किल ड्यूटी देकर मुझे कभी ना ख़त्म होने वाला सिर दर्द दे दिया, जिससे मैं अब से करीब छः माह पहले एक एड़ी चोटी का जोर लगाकर जूझता रहा और अपनी इस ड्यूटी में अक्सर नाकामयाबियाँ ही हाथ आने की वजह से बचपन से बड़े होने तक टेंशन में जीता रहा। इस सरदर्द से मेरा पीछा छूटा ही नहीं, तब तक मामा जी ने एक बड़ी लाइलाज बीमारी पालकर अपने बहुत बड़े कारोबार को संभालने की ज़िम्मेदारी मेरे अनुभवीहीन कंधों पर डाल दी और इन दोनों जिम्मेदारियों से मेरा तभी पीछा छूटा जब मैं उनके इकलौते बेटे के घटिया प्लान में, जिसके बारे में मैं पहले आपको बता चुका हूँ, पार्टनरशिप करने की बेवकूफ़ी करने की वजह से इनमें से कोई भी ज़िम्मेदारी निभा पाने लायक नहीं रह गया और मजबूरी में उन्हें बिना बताए उनका घर छोड़कर यहाँ चला आया। यानी आपको ज़िंदगी का सबसे बड़ा शौक़ अपने मामा जी के बेटे के प्लान में पार्टनरशिप करने की वजह से लगा। हाँ भाई, आपकी ज़िंदगी की कहानी और मेरी ज़िंदगी की कहानी काफ़ी सिमिलर है। मैं भी अपने पिता से बगावत करके एक साधारण परिवार के लड़के से शादी करने वाली अमीर घर की लड़की की ही संतान हूँ और मेरी माँ ने भी शादी के बाद ही तंग हाल ज़िंदगी से परेशान होकर मेरे पापा से डिवोर्स ले लिया था। पर आपकी कहानी और मेरी कहानी में ये अंतर है कि डिवोर्स के बाद मेरे पापा ने मेरी परवरिश की ज़िम्मेदारी मेरी माँ के कंधों पर डाल दी थी और उन्होंने डिवोर्स के डेढ़ दो साल तक मेरी परवरिश करने के बाद एक गंभीर बीमारी का शिकार होने की वजह से मुझे मेरे नाना की गोद में डालकर दुनिया को अलविदा किया था और इसके बाद मुझे किसी तरह की अनवांटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी का बोझ भी नहीं उठाना पड़ा था। पर मुझे भी जवानी की दहलीज पार करते ही उसी तरह के एक लड़के से प्यार हो गया था, जिस तरह की लड़की से आपको प्यार हुआ था। लेकिन मैं इस मामले में भी आपसे थोड़ी ज़्यादा खुशकिस्मत साबित हुई, क्योंकि वो लड़का मेरी ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ करके मेरे सपनों का शीश महल तोड़ पाता। इससे पहले ही मेरे नाना जी ने अमन के साथ जबरन मेरी शादी कराकर मेरे लिए उसे भूलने लायक माहौल तैयार कर दिया था। यदि आपको मेरी लाइफ की story with the all important incident सुनने में दिलचस्पी हो तो मैं आपको मेरी लाइफ की story with the all important incident आधे घंटे के अंदर सुना सकती हूँ। पर यदि आपको इसमें इंटरेस्ट ना हो तो इसे मैं यहीं क्लोज़ कर दूँगी। लगता है आपने with the all important incidents अपनी लाइफ की स्टोरी पहले कभी किसी को नहीं सुनाई। आपकी गेसिंग एकदम करेक्ट है और इसका रीज़न ये है कि आज तक मुझे इसके लिए राइट पर्सन मिला ही नहीं। और आपको लगता है कि मैं इसके लिए राइट पर्सन हूँ? हाँ भाई, इसीलिए मेरा आपको पूरी कहानी सुनाने का मन हो रहा है। ऐसी बात है तो मैं भी आपकी लाइफ की कंप्लीट स्टोरी सुनना चाहूँगा। Thanks भाई, कहकर डिम्पल ने अपनी ज़िंदगी की कहानी एक महत्वपूर्ण मोड़ से शुरू की और लगभग 40 मिनट बाद ख़त्म की।
आप मुझसे थोड़ी ज़्यादा नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत हैं, इसलिए आपकी ज़िंदगी की गाड़ी एक बार गहरी खाई में उतर जाने के बाद भी दोबारा पटरी पर आ गई। अदरवाइज़ इस तरह की खाई में उतरने के बाद किसी की भी लाइफ की गाड़ी का दोबारा पटरी पर आ जा आ पाना लगभग नामुमकिन हो जाता है। डिम्पल की ज़िंदगी की कहानी सुनने के बाद अंकुर ने एक गहरी सांस लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी। औरों के लिए तो मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ भाई, पर मैं आपकी ज़िंदगी की गाड़ी भी दोबारा पटरी पर ला कर रहूँगी और इस काम में हम भी डिम्पल की मदद करेंगे। विजयकांत ने दीनदयाल के साथ घर में दाखिल होते हुए ये बात कही तो अंकुर ने विजयकांत को देखने के बाद डिम्पल की ओर सवालिया निगाहों से देखा। ये मेरे नाना जी हैं भाई। डिम्पल ने आंखों से खेद प्रकट करते हुए अंकुर को विजयकांत का परिचय दिया। हम सिर्फ तुम्हारे ही नाना ही नहीं, इसके भी नाना जी हैं। विजयकांत ने ये बात कहकर अंकुर के साथ साथ डिम्पल को भी चौंका दिया। ये बात शायद आप इसलिए कह रहे हैं क्योंकि डिम्पल मेरे प्रति वैसी ही आत्मीयता दिखा रही है जैसी आमतौर पर कोई लड़की सिर्फ अपने सगे भाई के लिए दिखाती है। कुछ पलों तक विजयकांत को हैरान परेशान नज़रों से देखने के बाद अंकुर ने उनकी ओर अनुमान का एक तीर उनकी ओर छोड़ दिया। तुम्हारा अनुमान पूरी तरह से गलत है। दरअसल ये बात हम तुम्हारे द्वारा डिम्पल को सुनाई गई तुम्हारी ज़िंदगी की कहानी सुनकर कह रहे हैं। हमने तुम्हारी ज़िंदगी की कहानी वहाँ से सुन चुके हैं जहाँ से तुमने ये कहकर शुरू की थी कि मेरी ज़िंदगी की कहानी ऐसी है कि मैं ना खुद को खुश नसीब समझ कह सकता हूँ और ना ही बदनसीब। पर यह पूरी कहानी सुनने के बाद हमें यकीन हो गया कि तुम हमारी बेटी शीतल के बेटे ही हो। तुम्हारी माँ का नाम शीतल था ना? मुझे एग्जैक्टली तो पता नहीं है, मामा जी ने तो उनका यही नाम बताया था और तुम्हारे मामा जी का नाम विनयकांत है। जी, अब हम पूरे यकीन के साथ कह सकते हैं कि तुम भी हमारी बेटी शीतल की ही संतान हो। इट मीन्स ये हमारे रियल ब्रदर है। डिम्पल ने हैरानी जाहिर करते हुए बीच में हस्तक्षेप किया। हाँ, ये तुम्हारे सगे बड़े भाई हैं। विजयकांत के डिम्पल के अनुमान सही होने की मोहर लगा देने के बाद भी उसकी हैरानी कम नहीं हुई। अरे, पर आपने कहा था कि मैं अपनी मॉम की इकलौती संतान हूँ और मेरी मॉम भी आपकी भी इकलौती संतान थी। हाँ, कहा था, पर हमारी कही हुई ये दोनों बातें सही नहीं है। हमारा तुम्हारी माँ के अलावा एक बेटा भी था जिसके बारे में हमने तुम्हें इसलिए नहीं बताया क्योंकि उसके हमारी मर्ज़ी के खिलाफ शादी कर लेने की वजह से हम बरसों पहले उसे अपनी प्रॉपर्टी से उसे कुछ शेयर देकर उससे अपने सारे संबंध तोड़ चुके हैं। और हमने तुम्हें इस लड़के के बारे में इसलिए नहीं बताया क्योंकि हम तुम्हें इससे दूर रखना चाहते थे और इसकी वजह यह है कि हमें लगता था लड़के अक्सर अपने बाप के नक्शों कदम पर चलते हैं, इसलिए हमें लगा कि हमें खुद से और तुमसे दूर ही रखना ही सही होगा। पर हम तकदीर से नहीं लड़ सके और आखिरकार ये तुम्हारे संपर्क में आ ही गया। मगर हमें इस बात के लिए कोई दुख नहीं हो रहा है, उल्टे हमें तो ये सोचकर अपने उस फैसले पर अफसोस हो रहा है जो हमने इसे जांचे परखे बिना ही इसकी अबोध अवस्था में ये सोच कर ले लिया था कि ये आगे जाकर अपने पिता की तरह ही निकम्मा साबित होगा। लेकिन इसने इतनी कम उम्र में हमारे बेटे विनयकांत का कारोबार संभाल कर ये साबित कर दिया है कि हमारा वो फैसला पूरी तरह से गलत था। बेटा, हमारे इस गलत फैसले के लिए तुम्हें बचपन में अपनी माँ से अलग होना पड़ा और करीब 24-25 साल तक अपनी बहन से दूर रहना पड़ा। इसलिए तुम्हारे लिए हमें माफ़ करना आसान नहीं है, पर तुमसे माफ़ी के लिए अनुरोध करना हमारा फ़र्ज़ है। इसलिए हम तुमसे अनुरोध करते हैं कि हो सके तो हमें हमारी गलती के लिए माफ़ कर दो, और यदि तुम्हें ठीक लगे तो इस घर को अपने नाना का घर समझकर यहीं रहने आ जाओ। तुम्हें इस घर में वही प्यार और सम्मान मिलेगा जो आज तक डिम्पल को मिलता आ रहा है। अपनी बात ख़त्म करके विजयकांत अपने कमरे की ओर चले गए। उनके पीछे खड़ा दीनदयाल भी उनका बैग लेकर उनके पीछे पीछे उनके कमरे की ओर चला गया। दोनों के जाने के बाद डिम्पल अपनी जगह से उठकर अंकुर के बगल में आकर बैठ गई और भाई कहकर उसके सीने से लग गई। आज सुबह सुबह कौन आ गया? अपने किराए के फ्लैट के डोरबेल की आवाज़ सुनकर अंकुर खुद से सवाल करते हुए उठा, लेकिन मेन गेट तक पहुंचकर उसे खोलने से पहले ही उसने इस सवाल का जवाब भी पता कर लिया। डिम्पल ही होगी, क्योंकि उसके अलावा इस अजनबी शहर में मेरा कोई और रिलेटिव या फ्रेंड नहीं है। यू आर एब्सोल्युटली राइट भाई, इस शहर में मेरे अलावा आपका ना कोई अपना इस शहर में है और ना कोई अपनी। गेट खुलते ही सामने खड़ी डिम्पल ने अंदर आते हुए मुस्कुराकर कहा, मैंने तो ये बात काफ़ी धीमी आवाज़ में कही थी, फिर तुम्हें कैसे पता चला कि मैं यही कह रहा था कि जब मैंने बिना किसी क्लू के आपको देखते ही जान लिया कि आप ही दुनिया के वो एकमात्र शख्स हैं जो मेरा भाई हो सकता है, तो फिर मैं आपकी सोची गई या कही गई इतनी सी बात बिना सुने क्यों नहीं जान सकती? तुमसे बातें बनाने के कंपटीशन में मैं नहीं जीत सकता, इसलिए इस टॉपिक पर मैं तुम्हारे साथ कोई आर्गूमेंट नहीं करूँगा। अब तुम भी इस बात को छोड़ो और ये बताओ, आज सुबह सुबह किस वजह से मेरी याद आ गई? भाई, जब से मुझे पता चला कि आप मेरे भाई हैं, तब से मैं आपको पल भर के लिए नहीं भूली हूँ, इसलिए आपको कभी याद करने का क्वेश्चन ही क्रिएट नहीं होता है। यार, ये तो मैं भी जानता हूँ कि तुम हम दोनों के बीच का रिश्ता पता होने के बाद से हर वक्त मेरे ही बारे में कुछ ना कुछ सोचती रहती हो, पर फिलहाल तुम मुझे मेरे प्रति अपने लगाव का एहसास कराने की बजाय डायरेक्ट अपने आने की वजह बता दोगी तो मैं तुम्हारी पूरी बात भी सुन लूँगा और टाइमली ऑफिस के लिए रेडी भी हो जाऊँगा। अदरवाइज़ भाई, ऑफिस हम लोगों के नाना की कंपनी का ही है, इसलिए ऑफिस जाने की टेंशन छोड़िए और आराम से बैठकर वो बात सुनिए जिसे बताने के लिए मुझे सुबह सुबह यहाँ आने के लिए मजबूर होना पड़ा। कहकर डिम्पल एक कुर्सी पर आराम से बैठ गई। अंकुर भी एक कुर्सी खींचकर डिम्पल के सामने बैठ गया और उसे अपनी बात समझाने की कोशिश करने लगा। डिम्पल, मैं तुम्हारी बात ज़रूर सुनूंगा, पर प्लीज़ तुम आज अपनी आदत के अनुसार बातों को जलेबी की तरह गोल गोल घुमाकर कहने की बजाय सीधे सीधे कहकर जल्दी ख़त्म करने की कोशिश करना। ये बात जानने के बाद कि वो ऑफिस नाना की कंपनी का है, मेरे ऊपर ऑफिस समय पर पहुंचने का पहले से ज़्यादा प्रेशर आ गया है, क्योंकि अब मैं लेट लतीफ़ जाऊंगा तो ऑफिस के दूसरे एम्प्लॉयज़ मुझे लेकर इस टाइप के कमेंट्स करेंगे कि नाना की कंपनी का ऑफिस होने की बात पता चलते ही एकदम से मेरे भाव चढ़ गए। यानी ऑफिस में सबको पता चल गया कि आप खुद ही पूरे ऑफिस में ढिढोरा पीट कर आ गई कि मैं तुम्हारा भाई हूँ, और खुद ही इतनी मासूमियत से पूछ रही हो कि ऑफिस में सबको पता चल गया क्या, जैसे इस बात की तुम्हें भनक तक नहीं लगी हो। अरे भाई, पर मैंने किसी को ये नहीं बताया कि आप नाना जी के ग्रैंडसन हैं। मैंने तो सिर्फ सबको ये बताया कि मुझे इस साल एज आ बर्थडे गिफ्ट अपना सालों पहले बिछड़ा भाई मिला है, जो आप हैं। मेरे तुम्हारे सगे भाई होने की बात जानने के बाद तो कोई पाँच साल का बच्चा भी ये जान जाएगा कि मैं तुम्हारे नाना का ग्रैंडसन भी हूँ, और तुम ऐसे बात कर रही हो जैसे ये कोई बहुत मुश्किल गुत्थी है जिसे तुम्हारे इतना बड़ा क्लू दे देने के बाद भी कोई आसानी से नहीं सुलझा सकता। भाई, क्या वाकई किसी पाँच साल के बच्चे में इतनी समझ होती है कि वो? डिम्पल, तुमने अपनी बातों की गाड़ी को वापस उसी चक्कर रोड पर घुमाना स्टार्ट कर दिया जिस रोड पर ले जाने से मैंने मना किया था। सॉरी भाई, पर मैं ऐसा जानबूझकर नहीं कर रही हूँ। तकदीर ने पूरे पच्चीस साल इंतज़ार कराने के बाद भाई से मिलवाया है। इस वजह से जब भी आप मेरे सामने होते हैं ढेर सारी बातें करने का मन करता है। ठीक है, पर सेंसफुल बातें करके भी तो ढेर सारी बातें की जा सकती है ना। इस तरह की बातें जल्दी ख़त्म हो जाती हैं और हर बार मेरी आपके साथ ढेर सारी बातें करने की इच्छा अधूरी रह जाती है। Don't worry, next Sunday मैं तुम्हें इतने बातचीत के टॉपिक्स दूंगा कि तुम्हारी ये इच्छा एक ही दिन में पूरी हो जाएगी। पर फ़िलहाल तुम जाने की बात छोड़कर आप जो कहेंगे मैं बिना ना नुकुर किए मान लूँगी, लेकिन आप जाने के लिए कहेंगे तो मैं किसी कीमत पर नहीं मानूंगी। अरे ये मेरा ही नहीं तुम्हारा भी घर है, इसलिए तुम्हें जाने के लिए कहने का तो प्रश्न ही पैदा नहीं होता। मैं तो तुमसे ये कह रहा हूँ कि फ़िलहाल तुम खींच तान कर अपनी बातें लंबी करने की बजाय शॉर्ट में कहो। मेरी ये बात तुम मान सकती हो ना? मान सकती हूँ, बट इस कंडीशन पर कि मैं तुम्हारी सारी कंडीशन बिना सुने ही एक्सेप्ट कर रहा हूँ, इसलिए उन्हें बताने की जगह तुम अपनी मेन बात स्टार्ट करो। ओके भाई, बट मुझे अपनी बात स्टार्ट करने से पहले आपसे एक क्वेश्चन तो करना ही पड़ेगा। ठीक है, कर लो, मगर उसका आंसर आज नहीं मिलेगा, क्योंकि आज मेरे पास तुम्हें देने के लिए सिर्फ दस मिनट बचे हैं, जिसमें तुम अपना क्वेश्चन ही कंप्लीट नहीं कर पाओगे। अरे नहीं भाई, मैं अपना क्वेश्चन तो ओनली टेन सेकेंड में आपके सामने रख सकती हूँ, पर रखूँगी दस मिनट में ही। नहीं भाई, मैं अभी रख देती हूँ, प्लीज़ अब आप कुछ मत बोलिएगा। आप मेरा एक सेंटेंस कंप्लीट होते ही अपनी बात स्टार्ट कर देते हैं, इसलिए मैं अपनी बात नहीं कह पाती हूँ। ओके, अब नहीं बोलूँगा, पूछो क्या पूछना चाह रही हो। आप स्वाति नाम की किसी लड़की को जानते हैं? हाँ, इस नाम की एक लड़की मेरी पुरानी कंपनी के ऑफिस में काम करती थी। उसके साथ आपके क्या संबंध थे? वही जो जनरली एक कंपनी के एमडी के उसके सहयोगियों के साथ होते हैं। इसके अलावा कोई भी संबंध नहीं था। तो फिर वो आपसे मिलना क्यों चाहती है? मैंने उसे पर्सनल अकाउंट से कंपनी के नाम पर पाँच लाख रुपए का लोन दिया था, जिसके बारे में मैंने वो कंपनी छोड़ते ही उसे ये सोचकर बता दिया था कि वो उसकी सैलरी से लोन की किस्त नहीं कटने पर बेवजह हैरान परेशान होगी, शायद वही अमाउंट लौटाने के लिए मिलना चाह रही होगी। नहीं भाई, वो आपका कॉन्टैक्ट नंबर जानने के लिए जिस तरीके से मुझसे रिक्वेस्ट कर रही थी, उससे मुझे ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगा कि वो आपके दिए गए लोन का अमाउंट आपको लौटाने के लिए आपका कॉन्टैक्ट नंबर जानने की कोशिश कर रही है, क्योंकि कोई भी किसी के पैसे लौटाने के लिए इतना बेकरार नहीं हो सकता है। ऑनेस्ट से ऑनेस्ट इंसान भी लापता इंसान से लिए पैसे लौटाने के लिए ये सोचकर ज़्यादा हाथ पैर चलाने की कोशिश नहीं करता है कि जब सामने वाले को इसकी ज़रूरत पड़ेगी वो आकर ले जाएगा। उसके मुझसे बार बार रिक्वेस्ट करके आपका कॉन्टैक्ट नंबर मांगने की ज़रूर कोई और वजह होगी। यदि वो पैसे लौटाने के लिए मुझसे कांटेक्ट नहीं करना चाहती है तो फिर मुझसे ये जानने के लिए कांटेक्ट करना चाहती होगी कि मैं सडनली किसी को बिना कुछ बताए वो कंपनी छोड़कर गायब क्यों हो गया। बाय the way, वो तुम्हें कैसे जानती है और उसे ये बात कैसे पता चली कि उसे तुमसे मेरा कॉन्टैक्ट नंबर मिल सकता है? हम दोनों काफ़ी लंबे समय से सोशल मीडिया के एक प्लेटफॉर्म पर एक दूसरे को फॉलो कर रहे हैं, पर कल शाम से पहले उसने मुझसे या मैंने उससे कभी कोई बात नहीं की। लेकिन कल मैंने जैसे ही उस प्लेटफॉर्म पर ये कैप्शन ऐड करके आपकी फ़ोटो शेयर की कि ये मेरे बरसों बाद मिले भाई हैं, वैसे ही उसके मैसेजेस आने स्टार्ट हो गए और उसने मेरा पीछा मुझसे आपका कॉन्टैक्ट नंबर लेने के लिए बाद ही छोड़ा।
अरे ये क्या बेवकूफ़ी कर बैठी तुम, तुम्हें उस लड़की को मेरा कॉन्टैक्ट नंबर देने से पहले मुझसे पूछना चाहिए था। एनीवे जो हो गया वो हो गया, मगर आगे से याद रखना कि तुम्हें मुझसे पूछे बिना किसी को मेरा कॉन्टैक्ट नंबर या एड्रेस नहीं देना है। ओके भाई, पर मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि आप यहाँ आने से पहले की ज़िंदगी से जुड़े लोगों से खुद को दूर क्यों रखना चाहते हैं। आपकी पिछली ज़िंदगी से जुड़े सारे लोगों ने तो आपके साथ गलत नहीं किया, फिर आप कुछ बुरे लोगों के साथ साथ अच्छे लोगों के भी आपसे कांटेक्ट करने के सारे रास्ते क्यों बंद रखना चाहते हैं? ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि मैं एक इंसान के लिए मुझसे कांटेक्ट करने के रास्ते खोलूँगा तो वो दस लोगों को बताएगा, फिर उन दस से सौ लोग जान जाएंगे और उनमें से किसी के थ्रू मामा जी मुझसे कांटेक्ट करने का रास्ता पता करके मुझे दोबारा वही जिम्मेदारियां संभालने के लिए मजबूर करेंगे, जो मैं किसी भी शर्त पर संभालने का इच्छुक नहीं हूँ। इसलिए तुम मुझ पर कृपा करके भाई प्लीज़ मेरे साथ बातचीत के लिए ये तरीका मत अपनाइए। मैं आपके सिंपल वे में ही कहने पर आप जैसा कहें वैसा ही करने के लिए तैयार हूँ। मुझे पता नहीं था कि आप अपनी पिछली लाइफ से जुड़े लोगों में से सभी से खुद को सीक्रेट रखना चाहते हैं, अदरवाइज़ मैं ऐसी गलती नहीं करती थी। बाय the way, मुझे लगता है कि इस लड़की के आपसे कांटेक्ट करने पर आप इसे वो बातें समझा देंगे जो आपने मुझे समझाई। तो ये आपका कॉन्टैक्ट नंबर या एड्रेस किसी को नहीं बताएगी, क्योंकि सोशल मीडिया पर इस लड़की की मैंने जितनी भी एक्टिविटीज़ देखी है उससे मुझे ये काफ़ी साफ़ सुथरी नेचर की सुलझी हुई लड़की लगी। जब ये मेरे साथ काम करती थी तब मेरी भी इसके बारे में कुछ ऐसी ही ओपिनियन थी, पर अब मैं अच्छी तरह से जांचे परखे बिना किसी के बारे में कोई ओपिनियन नहीं बना सकता, क्योंकि मैं एक लड़की को अच्छी तरह से जांचे परखे बिना उसके बारे में इस तरह की ओपिनियन बनाकर अपने दिल पर एक काफ़ी बड़ी चोट खा चुका हूँ। अब छोड़ो इन बातों को और ये बताओ कि नाना जी कैसे हैं? अच्छे हैं। और तुम्हारे मिस्टर? उनसे तो आपकी डेली मुलाकात होती होगी, फिर उनका हालचाल मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? हालचाल पूछने की फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए, पर आज अब मेरे पास तुम्हारे साथ कोई और फॉर्मल या इनफॉर्मल बात करने के थोड़ा सा भी टाइम नहीं बचा, इसलिए तुम्हें अब यहाँ अकेले बैठने या घर वापस लौटने में से कोई एक विकल्प चुनना पड़ेगा। अपनी आखिरी बात ख़त्म करके अंकुर जवाब लिए बिना ही तेज़ कदमों से वॉशरूम की ओर चला गया। हेलो। अंकुर के वॉशरूम में जाने के बाद अपनी जगह से उठकर अंगड़ाई ले रही डिम्पल को सामने टेबल पर पड़े मोबाइल के वाइब्रेशंस की आवाज़ सुनाई दी, तो उसने कुछ पलों तक विचारमग्न रहने के बाद हाथ बढ़ाकर मोबाइल उठा लिया और उस पर एक अननोन नंबर से आ रही कॉल भी रिसीव कर ली। क्या ये अंकुर सर का कॉन्टैक्ट नंबर है? कॉलर ने, जो कोई लड़की ही थी, सवाल किया। जी हाँ, आप कौन? सॉरी, मैं आपको अपना नाम नहीं बता सकती। आप मेरी अंकुर सर से बात करा दीजिए, मैं उन्हीं को अपना नाम और काम बताऊंगी।
अंकुर सर बिना नाम और काम जाने किसी से बात नहीं करते और आप उनके छः माह पहले के परिचितों में से कोई हैं तो आपका नाम और काम जानने के बाद भी आपसे बात नहीं करेंगे। मैम, मैं हूँ तो उनके छः माह पहले के परिचितों में से ही, पर मुझे उनसे एक बेहद अर्जेंट काम है, इसलिए प्लीज़ आप कैसे भी करके मेरी उनसे एक बार मेरी बात करवा दीजिए। यदि आप मिस स्वाति हैं तब तो मैं आपकी ये हेल्प ज़रूर करूँगी, पर यदि आप कोई और हैं तो मैं आपका मैसेज अंकुर सर को देकर आपसे बात करने या ना करने का डिसीज़न उन्हीं के ऊपर छोड़ दूँगी। आप मेरा नाम कैसे जानती हैं और आपके ये कहने की क्या वजह है कि यदि मैं मिस स्वाति हूँ तो तो ही आप अंकुर सर से बात कराने में हेल्प करेंगी? आपके क्वेश्चन से लग रहा है कि मेरी ये गेसिंग बिल्कुल करेक्ट निकली है कि आप वही लड़की हैं जिसने मुझसे कल भाई का कांटेक्ट नंबर लिया था। It means आप मिस डिम्पल हैं। मैं डिम्पल तो हूँ पर मिस नहीं, मिसेज हूँ। सॉरी, आपके इंस्टा अकाउंट की प्रोफाइल पर सिर्फ डिम्पल लिखा हुआ है, इसलिए मुझे लगा कि आपको क्या लगा और क्या नहीं लगा ये छोड़िए और झटपट भाई का एड्रेस नोट कर लीजिए, क्योंकि बिना एड्रेस जाने आप भाई से मिल ही नहीं पाएंगी और बिना मिले भाई से आपकी बात नहीं हो पाएगी। आप एक बार ट्राई करके तो देखिए, हो सकता है कि मेरे दस बार ट्राई करने पर भी भाई फ़ोन पर आपसे बात करने के लिए तैयार नहीं होंगे। उल्टे उनसे उनके नॉलेज में ये बात आ जाएगी कि आप उनसे बात किए बिना उनका पीछा छोड़ने के मूड नहीं है और वे अपना नंबर बंद करके मुझे आपको न्यू नंबर ना देने की सख्त वार्निंग दे देंगे या मुझे ही अपना न्यू नंबर देने से मना कर देंगे। इसलिए यदि आप भाई से बात करना चाहती हैं तो आपको वही तरीका अपनाना पड़ेगा जो मैंने बताया है, पर ये सिर्फ मेरी एडवाइस है, आप इस पर अमल नहीं करना चाहेंगी और आप भाई से फ़ोन पर ही बात करवाने के लिए ही मुझे ट्राई करने के लिए कहेंगी तो मैं ये भी करने के लिए तैयार हूँ। बताइए मुझे क्या करना है? मुझे आप उनका एड्रेस ही नोट करवा दीजिए। ओके, नोट कीजिए, कहकर डिम्पल ने कॉलर को एक एड्रेस नोट करा दिया। किससे बात कर रही थी? वॉशरूम से बाहर आते ही अंकुर ने सवाल किया तो आराम से बैठकर अपने मोबाइल में गेम खेल रही डिम्पल के माथे पर हल्का सा बल पड़ गया। उसी लड़की से जिसने कल मुझसे आपका कांटेक्ट नंबर लिया था। डिम्पल ने कुछ पलों तक सोच विचार करने के बाद बड़ी ही मासूमियत से जवाब दिया। क्या कह रही थी वो? आपसे बात कराने के लिए कह रही थी, और जब मैंने उससे कहा कि आप छः माह पहले वाले कि किसी भी परिचित से बात नहीं करना चाहते हैं तो आपका एड्रेस पूछने लगी। तुमने दिया तो नहीं है ना? भाई मैं पागल हूँ क्या जो आपके मना करने के बावजूद उससे आपका एड्रेस दे दूँगी? ओके भाई, अब मैं जा रही हूँ, बाय बाय कहकर अंकुर ने डिम्पल को विदा किया और फिर अपना मोबाइल उठाकर उसकी कॉलिंग हिस्ट्री चेक करने में व्यस्त हो गया।
मिस स्वाति, आपको मेरा यहाँ का एड्रेस किसने दिया? सामने बैठी स्वाति को पानी पीकर इत्मीनान से सांस लेने का मौका देने के बाद अंकुर ने उससे वो सवाल किया जो शायद उसे तभी से परेशान कर रहा था जब उसके अपने फ्लैट के मेन गेट खोलने पर उसकी पहली बार स्वाति पर नज़र पड़ी थी। सॉरी सर, मैं उस पर्सन का नाम आपको नहीं बता सकती, लेकिन स्वाति ने बड़ी विनम्रता के साथ उसके सवाल का जवाब देने से इनकार कर दिया। तो उसके चेहरे पर कुछ इस तरह के भाव उभरे जैसे वो स्वाति के उस सवाल का जवाब देने से इनकार करने से ये अनुमान लगाने में कामयाब हो गया हो कि उसका एड्रेस बताने वाला शख्स कौन है। आपको मेरा एड्रेस डिम्पल ने ही बताया ना? यस सर, पर मेरी आपसे हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि आप इसके लिए उन्हें कुछ मत कहिएगा, क्योंकि मैंने उनसे बार बार रिक्वेस्ट करके आपका एड्रेस बताने के लिए मजबूर किया था, इसलिए उन्हें मुझे आपका एड्रेस बताना पड़ा। मिस स्वाति, मैं डिम्पल को उसकी इस गलती के लिए तभी माफ़ कर सकता हूँ जब आप मुझसे ये प्रॉमिस करेंगी कि आप मेरा एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर किसी को भी नहीं बताएंगी। ऐसी बात है तो मैं आपसे अभी ये प्रॉमिस कर लेती हूँ। I promise to you sir कि मैं आपका एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर किसी को नहीं बताऊंगी। मिस स्वाति, अब आप ये बताइए कि आपने ये प्रॉमिस निभाने के लिए किया है या सिर्फ डिम्पल को मुझसे माफ़ी दिलाने के लिए, निभाने के लिए? क्या आपको पूरा यकीन है कि आप इसे काफ़ी लंबे समय तक निभा पाएंगी? हाँ सर, मुझे पूरा यकीन है कि मैं इसे किसी लॉन्ग पीरियड तक ही नहीं, लाइफ टाइम तक निभा सकती हूँ। आपके कहने के अंदाज लग रहा है कि आप अपना ये प्रॉमिस को निभाना भी चाहती हैं, इसलिए मैं आपकी बात पर यकीन कर लेता हूँ। चलिए अब इस बात को छोड़िए और मुझे वो वजह बताइए जिसके लिए आपने करीब पौने दो सौ किलोमीटर लंबा सफ़र करके मुझसे मिलने आने का कष्ट उठाया। मैं आपसे बात करके ये जानना चाहती थी कि आप बिना किसी को बताए सडनली अपना जॉब छोड़कर किस वजह से गायब हो गए और आप कोई बड़ी प्रॉब्लम तो फेस नहीं कर रहे हैं। मैं पहले मैंने डिम्पल मैम से आपका मोबाइल नंबर लिया और उस पर कांटेक्ट करके आपसे बातें जानने की कोशिश की, पर जब मैंने आपके मोबाइल नंबर पर कांटेक्ट किया तो डिम्पल मैम ने रिसीव करके मुझे बताया कि आप समझ गया, उस शरारती लड़की ने को इंसिडेंटली आपके मेरे मोबाइल पर ऐसे समय में कॉल करने का गलत फ़ायदा उठाकर जब मैं वॉशरूम में था, आपसे कुछ और कह दिया और मुझे कुछ और बता दिया। बाय the way, उसकी इस शरारत से आपको मेरा हालचाल जानने के लिए भले ही थोड़ा कष्ट उठाना पड़ा, पर इससे मुझे ये जानकर काफ़ी सुकून मिला कि मैंने जिन लोगों के बीच रहकर ज़िंदगी के कई साल बिताए, उनमें से कम से कम मेरा एक तो सच्चा शुभचिंतक निकला। अब आप ऐसा कीजिए, फ्रेश होकर थोड़ी देर रेस्ट कर लीजिए, तब तक मैं डिम्पल को कॉल करके यहाँ बुला लेता हूँ। उसकी टाइमली यहाँ आ जाने से आपको अपनी वापसी की ट्रेन की टिकट कंफर्म करने और ट्रेन के टाइम तक का समय बिताने के लिए उसकी कंपनी मिल जाएगी।
आप उन्हें क्यों बेवजह तकलीफ़ दे रहे हैं? मैं ऑलरेडी अपनी वापसी की ट्रेन की टिकट कंफर्म करके आई हूँ और अकेले ही स्टेशन भी जा सकती हूँ। मेरी ट्रेन भी अब से करीब ढाई घंटे बाद की है, इसलिए टाइम पास के लिए भी मुझे उनकी कंपनी की ज़रूरत नहीं है। यदि ऐसी बात है तो मैं खुद ही ऑफिस से आधे दिन की छुट्टी लेकर आपको कंपनी भी दे रहा दूँगा और स्टेशन भी छोड़ दूँगा। Thanks, आप मेरी ये हेल्प कर देंगे तो मुझे बिना टेंशन के अपनी रिटर्न ट्रेन के पकड़ने में हेल्प मिलने के साथ साथ आपसे आपके सडनली गायब हो जाने की वजह जानने का भी टाइम मिल जाएगा। बट यदि आपको अपने ऑफिस से छुट्टी लेने में या स्टेशन छोड़ने में कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे ऑफिस से छुट्टी लेने या आपको स्टेशन छोड़ने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर आपको ढाई तीन घंटे कंपनी देने में थोड़ी प्रॉब्लम ज़रूर होगी, क्योंकि मेरे लिए किसी गर्ल को लगातार ढाई तीन घंटे कंपनी देना काफ़ी मुश्किल काम है। पर आप सिर्फ मेरा हालचाल जानने के लिए इतनी दूर कष्ट उठाकर आई हैं तो आप जब तक यहाँ हैं आपको कंपनी देना और बिना किसी दिक्कत के सुरक्षित वापस भेजने में हेल्प करना मेरी ड्यूटी है, इसलिए मैं ये मुश्किल फेस करने के लिए तैयार हूँ। अब आप फ्रेश हो जाइए, तब तक मैं हम दोनों के लिए ब्रेकफास्ट मंगा लेता हूँ। मैं अकेला होता हूँ तो घर में कुछ बनाने या कहीं से कुछ मंगाकर खाने पीने के बजाय ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर ऑफिस के कैंटीन में ही करना पसंद करता हूँ। पर जब कभी सुबह सुबह डिम्पल आ जाती है तो पास के एक रेस्टोरेंट से ब्रेकफास्ट मंगा लेता हूँ। आज भी उसी से सर्विस ले लेते हैं। अरे आप बेवजह फिजूल पैसे क्यों खर्च कर रहे हैं? मैं घर में ही हम दोनों के लिए ब्रेकफास्ट तैयार कर लेती हूँ। रहने दीजिए, क्योंकि आप सफ़र की वजह से थक भी गई होंगी और इस बात की भी गारंटी नहीं है कि हम दोनों के ब्रेकफास्ट के लिए किचन में पर्याप्त सामान होगा। ऐसा है तो बाहर से ही मंगा लीजिए, घर में पीने के लिए पानी तो है ना? हाँ, पीने या नहाने की पानी की कोई कमी नहीं है। Thanks, मुझे इस वक्त इसी एक चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, कहकर स्वाति उठी और उस कमरे में चली गई जिस कमरे में कुछ देर पहले अंकुर उसके लिए पानी लेकर आया था। सॉरी भाई, मुझे लगा था कि उस लड़की के दिल में आपके लिए कुछ है और उसके आपसे बाई फेस बात करने पर वो आपके सामने अपने दिल की बात बेहतर तरीके से कह सकती है, इसलिए मैंने उस दिन उसकी आपसे फ़ोन पर बात कराने की कोशिश करने की जगह उसे यहाँ आकर मिलने की एडवाइस दे दी थी और ये बात आपसे ये सोच कर सीक्रेट रखी थी कि आपको बताऊंगी तो आप अपना फ्लैट बदल लेंगे। I am extremely sorry for it. मुझे ये पता होता कि खोदा पहाड़ निकली चुईया वाली बात निकलेगी तो मैं ऐसी बेवकूफ़ी करके ना उसका एक दिन ख़राब करती और ना आपका दिन।
डिम्पल ने ढेर सारा अफसोस जाहिर करने के बाद एक उम्मीद भरा पर भाई, इससे आपको एक ये बेनिफिट तो हुआ ना कि उसे दिए गए लोन का अमाउंट आपको टाइमली वापस मिल गया। मुझे ऐसा कोई बेनिफिट भी नहीं हुआ है। उसने मुझे पैसे ना देकर उस अमाउंट को किस्तों में वापस लौटाने के लिए मुझसे मेरे बैंक अकाउंट की डिटेल्स ली है, जो वो फ़ोन पर भी ले सकती थी। और तुमने जो बेवकूफ़ी की है उससे सिर्फ मेरा आधा दिन ही नहीं बल्कि मेरा पूरा दिन वेस्ट हुआ और उसका भी एक और दिन वेस्ट होने वाला है। साथ में तुम्हारा कल का आधा दिन भी वेस्ट होगा। जवाब में अंकुर ने उसकी उम्मीद पर पानी फेरने के साथ ही उसे कुछ नई जानकारियाँ दे दी। क्यों? वो अभी इसी शहर में है और उसके कल तक रुकने और खाने पीने का इंतज़ाम तुम्हें करना है। मुझे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर आप तो कह रहे थे कि आप उसे स्टेशन छोड़ने वापस आ रहे थे, फिर? वो सिर्फ आधी कहानी थी। बाकी की आधी कहानी ये है कि मेरे उसे स्टेशन छोड़कर ऑफिस आने के थोड़ी देर बाद उसने कॉल करके मुझे बताया कि उसकी ट्रेन कैंसिल हो गई है और अगली ट्रेन शाम को आएगी, जिसमें उसका रिजर्वेशन कंफर्म होने की उम्मीद काफ़ी कम होने की वजह से है। वो उस ट्रेन से वापस नहीं जाना चाहती, इसलिए मुझे स्टेशन जाकर उसे दोबारा घर लेकर आना पड़ा। अब यहाँ से ये स्टोरी क्लोज होकर एक न्यू स्टोरी स्टार्ट हो रही है, जिसमें इस समय से लेकर कल उसे स्टेशन छोड़ने तक तुम्हें वो रोल प्ले करना है जो आज सुबह से मैं कर रहा हूँ। यही मेन बात बताने के लिए मैंने तुम्हें कॉल की है। डोंट वरी भाई, मैं आधे घंटे के अंदर आकर उसे अपने साथ ले आऊँगी, कहकर डिम्पल ने कॉल डिसकनेक्ट कर दी। स्वाति, क्या वाकई तुम्हारे दिल में, सॉरी मैंने गलती से आपको तुमसे एड्रेस कर दिया। डिनर के बाद स्वाति को गेस्ट रूम में छोड़ने आई डिम्पल ने अपना सवाल बीच में रोककर खेद प्रकट किया और स्वाति की प्रतिक्रिया जानने के उद्देश्य से खामोश हो गई। अरे कोई बात नहीं, आप मुझे आगे भी तुमसे एड्रेस कर सकती हैं। स्वाति ने तुरंत अपनी प्रतिक्रिया देकर उसे बात आगे बढ़ाने का मौका दे दिया। थैंक्स, तुम भी मुझे मैम की जगह डिम्पल और आपकी जगह तुमसे एड्रेस कर सकती हो। अब मैं अपने क्वेश्चन पर आती हूँ। मैं ये पूछना चाह रही थी कि क्या वाकई तुम्हारे दिल में भाई के लिए कुछ नहीं है? बहुत कुछ है, मेरे दिल में उनके लिए हद से ज़्यादा सम्मान है और ये शुभेच्छा भी है कि वे जहाँ भी रहें हमेशा खुश रहें। इसके अलावा और कुछ नहीं है। इंस्टा पर लंबे समय से तुम मेरी फॉलोवर हो और मैं तुम्हारी, इसलिए मुझे लगा कि मेरा तुमसे इस टाइप के क्वेश्चन करना तुम्हें बुरा नहीं लगेगा, इसलिए पूछ रही हूँ। तुम चाहो तो मुझे इसका आंसर देने से और इस सब्जेक्ट पर और कोई बात करने से मना कर सकती हो, पर कुछ भी कहने से पहले ये जान लो कि तुम्हारे दिल में भाई के लिए कोई फीलिंग होगी और तुम अपने मन की झिझक की वजह से उसके बारे में मुझे नहीं बता पाओगी, तो तुम्हारे दिल की फीलिंग तुम्हारे दिल में ही दफन होकर रह जाएगी। तुम्हारी तकदीर तुम्हें अपने सपनों को साकार करने के लिए मेरे थ्रू दो बार हेल्प दे चुकी हूँ।
और तीसरी बार तुम्हारी ट्रेन कैंसिल कराकर मेरे साथ समय बिताने का मौका देकर कर रही हैं। किसी की भी किस्मत इसकी, इससे ज़्यादा हेल्प नहीं करती है, इसलिए अच्छी तरह से सोच समझ कर जवाब देना। यार, मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि मैं तुमसे क्या कहूँ, क्योंकि मुझे खुद पता नहीं है कि अंकुर सर को लेकर मेरे मन में जो फीलिंग है उसे क्या कहते हैं। तो एक काम करो, तुम भाई के लिए जो कुछ महसूस कर रही हो वही मुझे बता दो। मैं सुनकर खुद डिसाइड कर लूँगी कि ये सिर्फ भाई के तुम्हारे हेल्प करने की वजह से तुम्हारे दिल में उनके लिए पैदा हुआ सामान लगाव है या प्यार। ये भी मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि मैं अपनी फीलिंग कैसे बताऊँ। यार, इस प्रॉब्लम में मैं तुम्हारी कोई हेल्प नहीं कर सकती, क्योंकि ये तुम्हें ही डिसाइड करना पड़ेगा कि तुम्हें किस तरह से अपनी फीलिंग का एक्सप्लेन करना है, और ये भी कि तुम्हें अपनी फीलिंग को मेरे सामने एक्सप्लेन करना है या नहीं। मैंने ये सोचकर तुम्हारी इतनी हेल्प कर दी कि ये तुम्हारे दिल में भाई के लिए प्यार के दीपक की हल्की सी भी लौ जल रही होगी तो मेरे उस दीपक में थोड़ा तेल डाल देने से वो बड़ी हो जाएगी और उससे तुम्हारी साथ साथ भाई की भी अंधेरी ज़िंदगी रोशन हो जाएगी। लेकिन तुम इसमें थोड़ी सी दिलचस्पी नहीं दिखा रही हो और मुझे बार बार तुम्हारे मन को टटोलना सही नहीं लग रहा है। ये तुम मेरी गेस्ट नहीं होती तो मैं कुछ और कोशिश कर सकती थी, पर एक होस्ट की लिमिटेशंस मुझे और ज़्यादा कोशिश करने की परमिशन नहीं दे रही है। इसलिए अब मैं तुम्हें तुम्हारे हाल पर छोड़कर जा रही हूँ। सुबह फ्रेश होकर ब्रेकफास्ट के लिए नीचे आ जाना। Good night. Dimple please रुको। स्वाति के डिम्पल को रोकने का पहला ही प्रयास कामयाब हो गया और डिम्पल कमरे के गेट से पलटकर उसके पास वापस आ गई। अंकुर सर से इम्प्रेस तो मैं तभी हो गई थी जब मैं उस कंपनी की एक वैकेंट पोस्ट के जॉब के लिए एज आ कैंडिडेट इंटरव्यू देने गई थी, उस जिसमें उस समय अंकुर सर एमडी की पोस्ट संभाल रहे थे। हम दोनों की फर्स्ट मीटिंग में मुझे उनके जिन दो व्यवहारों ने बेहद इम्प्रेस किया, उनमें से एक तो ये था कि उन्होंने मेरा इंटरव्यू अपनी लेते समय अन्य लोगों की तरह अपनी नज़रों मेरी बॉडी का एक्सरे नहीं किया, बल्कि सिर्फ मेरे टैलेंट और मेरी वर्किंग कैपेबिलिटी का टेस्ट लिया। और मुझे उनका दूसरा ये व्यवहार भी काफ़ी अच्छा लगा। उन्होंने मेरा इंटरव्यू लेते समय मुझे एक बार भी यह एहसास नहीं होने दिया कि वे कंपनी के एमडी हैं और मैं उनकी कंपनी की मामूली जॉब के लिए अप्लाई करने वाली साधारण लड़की हूँ। और अगले दिन जब मुझे पता चला कि उन्होंने उस जॉब के लिए अप्लाई करने वाली काफ़ी सारी अल्ट्रा मॉडर्न गर्ल्स को रिजेक्ट करके उनकी तुलना में एक सदी पहले की नज़र आने वाली मेरी जैसी साधारण लड़की को सिलेक्ट किया, तो वे मेरे लिए और ज़्यादा यूनिक हो गए। फिर जैसे जैसे मैं उनके स्वभाव और आदतों से वाकिफ़ होती गई, वैसे वैसे मेरी नज़रों में उनकी इम्पोर्टेंस ही बढ़ती चली गई। और जब उन्होंने मेरी परेशानी जानने के बाद कंपनी के रूल्स चेंज करने की बात करके मुझे लोन का चेक दिया, तब वे मेरी नज़रों में पूरी तरह से एक ऐसे आदर्श इंसान बन गए। लेकिन उन्हें लेकर मेरे मन में एक ये डाउट भी था कि वे मुझको ऑपरेट करने की कभी मुझसे कोई ऐसी कीमत मांग सकते हैं जो अक्सर उनके जैसे काफ़ी सभ्य और शालीन नज़र आने वाले लोग भी मेरे जैसी ख़राब आर्थिक स्थितियों का सामना कर रही लड़कियों से मांगने में संकोच नहीं करते हैं। इसलिए मैं उनकी रिस्पेक्ट तो करती थी, पर साथ ही उनसे इतनी दूरी बनाकर रखने की कोशिश भी करती थी कि यदि उनके दिमाग में उनके मुझ पर किए गए एहसानों की कोई ऐसी कीमत वसूलने की बात हो तो उन्हें ये बात मुझसे कहने के लिए अनुकूल माहौल ना मिल पाए। लेकिन जब उन्होंने अपना जॉब और शहर छोड़ते समय रवीना दीदी को कॉल करके उनके थ्रू मुझ तक ये मैसेज पहुंचाया कि मुझे वो लोन उन्होंने कंपनी के रूल्स चेंज करके कंपनी के अकाउंट से नहीं दिलवाया था, बल्कि खुद दिया था और वे उसे रिटर्न भी लेना चाहते हैं, तो वे उसी दिन अचानक से मेरे सपनों के राजकुमार बन गए। साथ ही मुझे ये भी लगने लगा कि उनके दिल में भी मेरे लिए कुछ था जो वो तो बिल्कुल भी नहीं कह सकते थे, जिसका मुझे डाउट था। इस तरह का एहसास होते ही मुझे उनको लेकर अपने मन में एक बेसलेस डाउट रखने और उनसे डिस्टेंस बनाकर रखने के लिए खुद पर बहुत गुस्सा आने लगा और उनसे मिलने के लिए मेरे दिल में एक अजीब सी तड़प भी पैदा होने लगी, जो वक्त बीतने के साथ कम होने की बजाय बढ़ती चली गई। लेकिन काफ़ी हाथ पैर चलाने के बाद मुझे ना इस बात का कोई क्लू मिला कि वे कहाँ हैं और ना ऐसा कि कोई सूत्र मेरे हाथ लगा जिससे मैं उनसे संपर्क कर सकती थी। इसलिए मुझे पूरे छः माह तक अपने दिल की इच्छा को दिल में ही दबा कर रखना पड़ा। पर जब मैंने ये मानकर अपने दिल को समझाना शुरू कर दिया कि वे मेरे सपने का साकार करने के लिए नहीं, बल्कि मेरे दिल की सोई ख्वाहिशों को जगाकर मुझे ज़िंदगी भर न ख़त्म होने वाला दर्द देने के लिए मिले थे, तभी तुम्हारे उनकी फ़ोटो से शेयर कर देने से मेरे दिल की दम तोड़ती उम्मीदें सडनली उठकर खड़ी हो गई। मगर जब तीन दिन बाद मैंने यहाँ आकर अंकुर सर से मुलाकात की तो मुझे इन उम्मीदों को हमेशा के लिए निराशा के गर्त में दफन करना पड़ गया, क्योंकि मुझे यहाँ आकर अंकुर सर से मिलने और उसके साथ ढाई तीन घंटे बिताने पर किसी भी एंगल से ऐसा नहीं लगा कि उनके दिल के किसी कोने में मेरे लिए ऐसी जगह होने या बनने की गुंजाइश है, जिसके होने या बनने की मैं पिछले छः माह से गलतफहमी पाल कर बैठी थी। अपने दिल की बात कहने के बाद स्वाति अपना निराश चेहरा लिए कमरे में मौजूद पलंग पर बैठ गई। Don't worry, मैं तुम्हारे लिए भाई के दिल के किसी कोने में ही नहीं बल्कि दिल के बीचों बीच इतनी जगह बना दूंगी कि तुम उसमें पूरी ज़िंदगी आराम से रह सकोगी। फ़िलहाल तो मुझे इस टाइप का कोई उपाय नहीं सूझ रहा है, पर मुझे पूरा यकीन है कि मैं कल सुबह तक कोई ना कोई रास्ता ज़रूर खोज लूँगी। अब तुम आराम से सो जाओ, हम लोग सुबह मिलते हैं। स्वाति के कंधे पर हाथ रखकर उसे आश्वासन देने के बाद डिम्पल कमरे से बाहर निकल गई।
स्वाति, भाई छः माह पहले ही दूध से जले हैं और वे दूध से जलने पर आसानी से छाछ पर भी यकीन न करने वाले लोगों में से हैं। यानी सीधी तरह से तुम्हारी उनकी दिल की रानी बनने की और मेरी उनकी ज़िंदगी की बगिया दोबारा आबाद करने की तमन्ना हमने उनसे हमारी तमन्नाएँ ज़ोर ज़बरदस्ती से पूरी करवाने की कोशिश की तो वे यहाँ से भी अंडरग्राउंड हो सकते हैं।
और यदि पूरी नहीं होने वाली है।
इसलिए इस तरीके को अपनाने में हम दोनों की तमन्नाएँ पूरी होने की सारी पॉसिबिलिटीज़ ख़त्म होने के साथ साथ उन्हें हमेशा के लिए खो देने का भी रिस्क है। इसलिए तुम एक काम करो, मुझे अपना फैमिली स्टेटस बताओ ताकि मैं कोई ऐसा प्लान बना सकूँ जिससे हम दोनों की ख्वाहिशें भी पूरी हो जाएँ और कोई नुकसान भी नहीं उठाना पड़े। सुबह स्वाति के फ्रेश होकर नीचे आने पर उसके साथ मॉर्निंग विश का आदान प्रदान करने के बाद डिम्पल ने अपनी बात वहीं से दोबारा शुरू की जहाँ कल रात को छोड़ी थी। लेकिन स्वाति के जवाब में उससे कुछ कह पाने से पहले ही दीनदयाल उन्हें नाश्ते के लिए बुलाने आ गया। इसलिए दोनों को अपनी बातचीत यहीं पर रोककर दीनदयाल के साथ डाइनिंग रूम में जाना पड़ा, जहाँ डिम्पल के पति और नाना जी मौजूद थे। इसलिए वहाँ बैठकर नाश्ता करते तक उनकी बात दोबारा स्टार्ट होने की कोई संभावना नहीं थी। फ्लैट का गेट खोलकर अंकुर ने सामने खड़े विजयकांत के पहले झुककर उनके पाँव छुए और फिर विनम्रता से कहा, नाना जी, आपने यहाँ आने का कष्ट क्यों किया? आप मुझे कॉल कर देते तो मैं खुद आपसे मिलने आ जाता था। हमें पता है कि तुम हमारी एक कॉल पर हमसे मिलने आ जाते थे, मगर हमारा भी मन घर में पड़े पड़े ऊब गया था, इसलिए हमें तुम्हें बुलाने की बजाय तुमसे मिलने आना ही ज़्यादा बेहतर लगा। पर कहीं हमारे आने से तुम्हें तो कोई दिक्कत नहीं हो रही है ना? विजयकांत ने अंकुर की बात पर प्रतिक्रिया देते हुए उससे एक सवाल कर लिया। मुझे आपके आने से क्या दिक्कत हो सकती है? आइए बैठिए। तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि ये घर कुछ ज़्यादा ही छोटा है? विजयकांत ने अंदर आकर एक कुर्सी पर बैठने के बाद सरसरी निगाहों से फ्लैट का मुआयना करते हुए सवाल किया। जी हाँ, लगता तो है, पर अकेला रहता हूँ इसलिए कोई दिक्कत नहीं होती है। मगर हमेशा तो अकेले नहीं रहोगे ना, कभी ना कभी तो एक जीवन संगनी लाना ही पड़ेगा। इसलिए तुम जल्दी से एक बड़ा घर खरीद लो। यदि इसके लिए तुम्हारे पास पर्याप्त पैसे ना हो तो हम तुम्हें। नहीं नाना जी, इसके लिए आपको पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मेरे पास इसके लिए पर्याप्त पैसे हैं। तो अब तक घर खरीदा क्यों नहीं? चलो छोड़ो इस बात को और ये बताओ कि तुमने हमें माफ़ किया या नहीं। आपने मेरे साथ कुछ गलत किया ही नहीं, इसलिए आपको मेरे माफ़ करने या ना करने का प्रश्न ही पैदा नहीं होता है। नहीं बेटा, हमारी गलत फैसले की वजह से तुम्हें बचपन में अपनी माँ से। अरे नाना जी, छोड़िए इन बातों को और ये बताइए कि आपको आज अचानक मेरी याद कैसे आ गई? अचानक नहीं, हम काफ़ी दिनों से तुमसे मिलने के बारे में सोच रहे थे, मगर कुछ दिनों पहले हमारे डॉक्टर की सलाह को दरकिनार कर एक लंबा सफ़र कर लेने से हमारी तबीयत अक्सर ख़राब रहने लगी और जब कभी ठीक रही तब तुम्हारे घर पर मिलने की संभावना नहीं थी, इसलिए हम आज तक नहीं आ पाए।
आज तो आपकी तबीयत ठीक है ना? बेटा, आप क्या तबीयत क्या ठीक होगी? साठ की उम्र में पहुँचने से पहले ही ज़िंदगी ने बेटे और बेटी दोनों को खोने का जो दर्द दिया था, उस दर्द और बुढ़ापे ने मिलकर हमें अंदर से इतना खोखला कर दिया है कि अब जैसे तैसे चलने फिरने और बोलने चालने लायक स्थिति में होने को ही ठीक होना मानना पड़ता है। इंसान जब ऊर्जावान होता है, तब ये मानकर बिना सोचे समझे अनुचित और कठोर निर्णय लेता रहता है कि वो हमेशा ऐसा ही बना रहेगा और अपने निर्णय से प्रभावित लोगों के सामने झुकने की बजाय उन्हें ही झुकाता रहेगा। पर जब मानसिक और शारीरिक शक्ति क्षीण होने लगती है, तब उसके हाथ में अपने अनुचित व कठोर निर्णयों के लिए अफसोस करने के अलावा कुछ नहीं रह जाता है, क्योंकि तब तक उसके हाथ से इनमें से कई के लिए प्रायश्चित करने का अवसर निकल जाता है। सही बात है, पर आप चाहें तो अपनी एक भूल सुधार सकते हैं। आप मामा जी को हम तुमसे पहली मुलाकात होने के दिन से दो दिन पहले यही करने का प्रयास करने गए थे, लेकिन हमारे जाने से पहले ही हमारा बेटा दम तोड़ चुका था, इसलिए हमें उसकी शव को कंधा देने का मुश्किल काम करके चुपचाप वापस लौटना पड़ा। यानी मामा जी करीब पंद्रह दिन पहले ही दुनिया को अलविदा कह चुके हैं। हाँ, विजयकांत के अंकुर के अनुमान के सही होने की पुष्टि करते ही एकाएक अंकुर की आंखों से अश्रुधारा बह निकली, लेकिन उसने पास पड़ा तौलिया उठाकर जल्दी से अपनी आंखें साफ की और विजयकांत से बोला, आप पाँच मिनट अकेले बैठिए, मैं उन्हें श्रद्धांजलि देकर आता हूँ। ठीक है, कहकर विजयकांत अपनी नम हो चुकी आंखें साफ करने में व्यस्त हो गए। भाई, आज सुबह नाना जी आपसे किस लिए मिलने आए थे? डिम्पल ने चाय का एक प्याला अंकुर को थमाने के बाद दूसरा प्याला खुद लेकर उसके सामने बैठते हुए एक सवाल किया, जिसे सुनकर अंकुर के चेहरे पर एक अजीब सी रहस्यमयी मुस्कान उभर आई। क्या हुआ भाई, आप मेरे क्वेश्चन का आंसर देने की जगह अजीब ढंग से मुस्कुरा क्यों रहे हैं? तुम्हारे क्वेश्चन से मेरे दिमाग में वे सारी बातें एक साथ हाईलाइट हो गई जो नाना जी के जाने के बाद से मेरे दिमाग में एक एक करके उठ रही थी। मेरा अजीब ढंग से मुस्कुराना इसी का रिएक्शन था। क्या मैं वो बातें जान सकती हूँ जिनको याद आने पर आपके चेहरे पर इतना अजीब रिएक्शन नज़र आया? इन्हें तुम जानने की कोशिश ना ही करो तो बेटर होगा। इन्हें जानना बेटर था या ना जानना, ये मैं डिसाइड कर लूँगी। आप सिर्फ मुझे वो बातें बताइए। ओके डियर, एक्चुअली मैं ये सोचकर मुस्कुरा रहा था कि कोई इंसान अपने खून के रिश्ते को इतनी अहमियत क्यों देता है कि उसे मौत के मुहाने पर बैठे होने के बाद भी अपनी ज़िंदगी के चंद बचे हुए दिन आराम से बिताने की बजाय अपने बेटे की नालायक औलाद का भविष्य बिगड़ने से बचाने के लिए रात दिन चिंता में डूबे रहने के लिए मजबूर होना पड़े और इससे छुटकारा पाने के लिए उसे ऐसे शख्स के सामने हाथ जोड़ने के लिए तक मजबूर होना पड़े, जिस शख्स की वो इंसान ज़िंदगी भर ये सोचकर उपेक्षा करता रहा कि वो ज़िंदगी में पूरी तरह से असफल हो चुके व्यक्ति का बेटा है, इसलिए वो उस इंसान पर बोझ बनने के अलावा उसे कुछ नहीं दे पाएगा। नहीं समझी? नहीं।
नो प्रॉब्लम, अभी समझा देता हूँ। एक्चुअली पंद्रह दिन पहले नाना जी अपनी उस गलती का प्रायश्चित करने गए थे जो उन्होंने करीब तीस साल पहले अपने घर और ज़िंदगी से मामा जी को निकाल कर की थी। लेकिन तीस साल बाद जब वे अपने रिश्तेदारों से अपने बेटे का एड्रेस लेकर उनको दोबारा गले लगाने की तमन्ना लिए उनके घर पहुँचे, तब तक मामा जी की डेथ हो चुकी थी। इस वजह से उन्हें अपनी इच्छा तिलांजलि देते हुए मामा जी के दाह संस्कार में शामिल होकर खाली हाथ वापस लौटना पड़ा। साथ ही उन्हें अपने बेटे की जगह पोते को ही अपना बनाने की मन में पैदा हुई एक नई इच्छा को भी तिलांजलि देनी पड़ी, क्योंकि उनके पोते आशीष ने पिता के रूप में एक सिरदर्द से पीछा छूटते ही दादा नाम के दूसरे सिरदर्द को गले लगाने से मना कर दिया और उन्हें साफ शब्दों में अपना दादा मानने से इनकार कर दिया था। इसके बावजूद वे आज मुझसे रिक्वेस्ट करने आए थे कि मैं वापस जाकर उनके बेटे का कारोबार संभालने में उनके पोते की वैसी ही मदद करूँ जैसे उनके बेटे की करता था, ताकि उनके पोते की संभावित बेवकूफ़ियों पर लगाम लग सके और वो अपनी प्रॉपर्टी से हाथ धोकर सड़क पर आने से बच जाएं। है ना मुस्कुराने लायक अजीब बात? सिर्फ मुस्कुराने लायक ही नहीं भाई, ये तो हंसने लायक भी बात है, क्योंकि ऐसे शख्स के अपने पोते की चिंता करने की बेवकूफ़ी दिखाने पर हंसने में कोई बुराई नहीं है, जो उस शख्स को अपना दादा मानने से सिर्फ इसलिए इनकार कर दे कि इससे उसके दादा को उसकी लाइफ में इंटरफेयर करने का राइट मिल जाएगा और वो बेफिक्र होकर वैसी बिंदास ज़िंदगी नहीं जी पाएगा जैसी जीना चाहता है। लेकिन भाई, ये इंडिया की हंसने लायक अकेली ट्रेजडी नहीं है, बल्कि इस तरह की ट्रेजडी लगभग हर घर में देखने को मिल जाएगी। लोग अपनी ऐसी ऐसी नालायक औलादें और उनकी औलादों की ज़िंदगी संवारने के लिए उम्र भर एड़ी चोटी का जोर लगाते रहते हैं, जिनकी उनकी औलादों और नाती पोतों की नज़रों में दूध में पड़ी मक्खी से ज़्यादा अहमियत नहीं होती है। नाना जी ने भी मेरी भी ज़िंदगी को बर्बादी के गर्त से निकाल कर, डिम्पल, नाना जी ने तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद होने से बचाने के लिए जो किया और वे आशीष को सड़क पर आने से बचाने के लिए मुझसे जो करवाना चाहते हैं, उनमें काफ़ी अंतर है, क्योंकि तुम बचपन से एक बेटी की तरह उनके साथ रही और उनकी सिर्फ एक वार्निंग को नज़रअंदाज करने के अलावा हमेशा एक आदर्श बेटी की तरह उनकी हर बात मानती रही और अभी तक मानती आ रही हो। जबकि आशीष ने उन्हें दादा मानने से इनकार करके उनके बुढ़ापे और बीमारी से पूरी तरह जर्जर हो चुके दिल को चोट पहुंचाने में जरा सा भी संकोच नहीं किया। मैं मानता हूं कि उन्होंने एक छोटी सी बात के लिए आशीष के मम्मी पापा के लिए दुनिया छोड़ने तक अपने घर और दिल के दरवाजे बंद रखकर काफ़ी बड़ी गलती की है, लेकिन इससे बड़ा गलत काम उन्होंने हमारे पापा और मेरे साथ किया। उनके माँ के लिए अपने घर और दिल के दरवाजे बंद कर देने और उनको पापा के साथ तंग हाली भरी ज़िंदगी गुजारने के लिए उनके हाल पर छोड़ देने की वजह से माँ को पापा और मेरा का साथ छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा। लेकिन फिर भी मैं उनके उम्र और रिश्ते में बड़े होने का लिहाज करते हुए अपने मन में उनके प्रति कोई गिला शिकवा नहीं रख रहा हूँ। आशीष भी चाहता था तो भाई आशीष को गोली मारो और ये बताओ कि आपको कभी भी ऐसा नहीं लगता है कि माँ ने सिर्फ अपनी तंग हाल ज़िंदगी से छुटकारा पाने के लिए आपको और पापा को छोड़कर गलत नहीं किया। तुमसे उनके बारे में जानने से पहले मुझे लगता था कि उन्होंने ऐसा करके बहुत गलत किया, क्योंकि तब मुझे पता नहीं था कि हम लोगों को छोड़ने के थोड़े दिनों बाद उनका देहांत हो गया था। पर अब मुझे इस सुनी सुनाई बात पर यकीन नहीं रहा कि उन्होंने सिर्फ तंग हाल ज़िंदगी से छुटकारा पाने के लिए हम दोनों को छोड़ा होगा, क्योंकि उनके हम दोनों को छोड़ने की सिर्फ यही एकमात्र वजह होती थी कि वह दोनों बाकी की ज़िंदगी आराम से गुजारती, ना कि हम दोनों को छोड़ने के थोड़े दिनों बाद ही इस तरह से घुट घुट कर मर जाती थी। यकीनन उन्होंने नाना जी से मामा जी के भी बगावत करके उनका साथ छोड़ देने की वजह से नाना जी को सहारा देने के उद्देश्य से ये कदम उठाया होगा। माँ की यदि कोई गलती थी तो कि ये उन बहुत सी बेटियों में से एक थी जो अपनी पूरी तरह से अकेले और बेसहारा हो चुके पिता का सहारा बनने के लिए कोई भी कीमत चुकाने के लिए तैयार हो जाती हैं। यानी माँ ने नाना जी के अकेले और बेसहारा हो जाने की वजह से पापा और आपके साथ की बजाय नाना जी का साथ चुना होगा। पर ऐसा करने के बाद वे पति और बेटे की जुदाई का गम बर्दाश्त नहीं कर पाई होंगी और घुट घुट कर वक्त से काफ़ी पहले मौत के मुंह में समा गई होंगी। उनका बेमौत मरना तो यही साबित करता है। तब तो नाना जी आपके और पापा के साथ साथ माँ के भी गुनहगार हैं। हाँ, पर हमें उनके गुनाहों का हिसाब ना लेकर उन्हें इसके लिए सज़ा देने या माफ़ करने के फैसले को ईश्वर के ऊपर छोड़ देना चाहिए, क्योंकि उन्होंने तुम्हारी परवरिश की है और उनके बेटे ने मेरी। ठीक है, पर मैं आज से उनके साथ नहीं रहूँगी। मैं आज ही अमन से। तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी। पर भाई, मैं ये जानने के बाद Dimple, I don't want any argument on this subject. मैंने जब से हमारी मुलाकात हुई है तब से आज तुम्हारी हर छोटी बड़ी बात मानी है, इसलिए तुम्हें भी मेरी ये बात माननी पड़ेगी, वो भी बिना किसी बहस के। ओके, बट इसके एवज़ में आपको मेरी एक और बात माननी पड़ेगी। मैं शादी करने के अलावा तुम्हारी हर बात मानने के लिए तैयार हूँ। Thanks. मैं एक गिलास पानी पीकर आती हूँ, फिर आपको बताती हूँ कि आपको मेरी कौन सी एक और नई बात माननी है। एक गिलास मेरे लिए भी ले आना। ओके भाई, कहकर डिम्पल उठी और दोनों के खाली चाय के प्याले उठाकर किचन में चली गई। क्या आप इस कहानी का अगला भाग सुनना चाहते हैं? तो comment में यस या नो ज़रूर लिखिएगा। Thank you.